नमस्कार दोस्तों, prisha academy में आपका स्वागत है और आज हम एक और बेहतरीन इंश्योरेंस कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं। ये है kotak life insurance और इस वीडियो में आपको kotak life insurance के e term plan के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो वीडियो में आपको क्या क्या जानकारी मिलेगी देख लीजिए। आपको सबसे पहले इस पॉलिसी की Eligibility क्राइटेरिया के बारे में बात चल, पता चलेगा। फिर इसकी Key Features क्या है जो इसको बाकी पॉलिसी से अलग बनाती है उसके बारे में पता चलेगा। उसके बाद में इस पे क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल है, फिर Death Payout Options क्या रहते हैं, फिर प्रीमियम्स के क्या ऑप्शंस हैं, कैसे Premium पे कर सकते हैं और कितना Premium यहाँ पे रहेगा उसके बारे में हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे Premium Options के बारे में और उसके बाद में इसकी Other Features जिसमें grace period, revival policy, tax benefit ये सब है, इन पे हम बात करने वाले हैं। तो कुल मिला के इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको इस पॉलिसी से जुड़ी हुई समस्त जानकारी मिल जाएगी। तो सबसे पहले जान लीजिए Eligibility के बारे में, यानी ये पॉलिसी कौन बाय कर सकता है। तो इस पॉलिसी को बाय करने के लिए आपकी उम्र कम से कम अठारह वर्ष होनी चाहिए और जहां तक अधिकतम उम्र की बात है तो अगर आप लिमिटेड Premium का चयन करते हैं तो आपकी उम्र अधिकतम पचास वर्ष हो जाती है और सॉरी साठ वर्ष तक हो सकती है। और अगर मैक्सिमम Premium रेगुलर Premium की बात करते हैं तो आपकी उम्र पैंसठ वर्ष तक हो सकती है। मैच्योरिटी एज की बात करते हैं तो अठारह वर्ष की पॉलिसी लेते हैं तो आपकी पॉलिसी सब कम से कम तेईस वर्ष में मैच्योर हो जाती है और मैक्सिमम आप पॉलिसी को पिचहत्तर वर्ष तक ले सकते हैं। सम एश्योर्ड की बात करते हैं तो यहाँ पे कम से कम आपको पच्चीस लाख का सम एश्योर्ड लेना पड़ेगा और अधिकतम सम एश्योर्ड की कोई लिमिट नहीं है। हालांकि जो अधिकतम सम एश्योर्ड होता है वो आपकी फाइनेंशियल कैपेसिटी को देख करके ही अंडरराइटर डिसाइड करता है कि आपको कितना सम एश्योर्ड दिया जा सकता है। इस पॉलिसी में एक्सीडेंटल डेथ बेनिफिट का भी राइडर आप ले सकते हैं जो लाइफ प्लस ऑप्शन के अंदर मिलता है और उसके लिए इन्होंने मैक्सिमम जो लिमिट रखी है वो एक करोड़ की रखी है। Key Features की बात कर लेते हैं तो पहली फीचर है लो कॉस्ट इंश्योरेंस है। काफी कम Premium पे आपको अच्छा खासा यहाँ पे कवरेज मिल जाता है। दूसरा इसमें क्या है, तीन ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। ये एक अच्छा फ्लेक्सिबिलिटी आ जाती है आपके सामने कि आप अपने हिसाब से ऑप्शंस का चुनाव कर सकते हैं। इतना ही नहीं, आप पे आउट के मामले में भी तीन अलग अलग ऑप्शंस ले सकते हैं अपनी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट के हिसाब से, अपनी फैमिली की फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट के हिसाब से भी आप ये पे आउट ऑप्शंस है उनका चुनाव कर सकते हैं। अगर एनहांस्ड प्रोटेक्शन की बात करते हैं तो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, जिसमें आप accidental death benefit, critical illness और टोटल डिसेबिलिटी राइडर का भी अपने आप प्रोटेक्शन ले सकते हैं। स्पेशल रेट्स है नॉन टोबैको यूजर्स और वीमेन के लिए, जैसा कि बाकी इंश्योरेंस कंपनीज भी देती है, इस कंपनी में भी आपको नॉन टोबैको यूजर्स और वीमेन के लिए एक अलग स्पेशल डिस्काउंट रेट मिल जाती है।
चलिए अब बात करते हैं हम Plan Options के बारे में। तो दोस्तों इस पॉलिसी में तीन ऑप्शंस आपको मिलते हैं। पहला है लाइफ ऑप्शन, जिसमें सम एश्योर्ड ऑन डेथ मिलता है। दूसरा है लाइफ प्लस ऑप्शन, यहाँ पे benefit under life option plus accidental death benefit का ऑप्शन मिलता है। तीसरा रहता है लाइफ सिक्योर ऑप्शन, यहाँ पे benefit under life option plus waiver of premium on total disability rider का विकल्प मिलता है। ये क्या होते हैं इनके बारे में जान लीजिए। अगर आपने मान लीजिए लाइफ ऑप्शन का चुनाव ली किया है तो उस कंडीशन में क्या होता है, जो भी बीमा धारक है उन्होंने अगर लाइफ ऑप्शन का चुनाव किया है तो उनको जब भी उनकी डेथ होगी उनके परिवारजन को जितनी भी सम एश्योर्ड अमाउंट होगी वो उनके परिवार को दे दी जाएगी। डेथ की जो है पॉलिसी कवरेज पीरियड के अंदर ही होनी चाहिए। दूसरा क्या है, इसमें एक्सीडेंटल डेथ अगर हो जाती है तो उस कंडीशन में भी जितना सम एश्योर्ड का पॉलिसी लिया है उतना ही यहाँ पे अमाउंट मिलेगी। जैसे एक करोड़ का पॉलिसी है तो एक करोड़ रुपए ही मिलेंगे। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि एक्सीडेंटल डेथ होने पे कोई एडिशनल सम एश्योर्ड दिया जाता है, जितना नेचुरल डेथ पे मिलेगा उतना ही एक्सीडेंटल डेथ पे मिलेगा। दूसरा ऑप्शन आता है, इसका नाम है लाइफ प्लस ऑप्शन। यहाँ पे क्या होता है, नेचुरल डेथ पे तो हंड्रेड परसेंट जो सम एश्योर्ड है वो नॉमिनीज को मिलता ही मिलता है। इसके अलावा अगर मान लीजिए किसी कारण से एक्सीडेंटल डेथ हो जाती है तो जो नेचुरल डेथ पे बेनिफिट मिलता है वो मिलेगा, प्लस एक्सीडेंटल डेथ कवरेज जितना ले रखा होगा, जैसा कि इसमें इस पॉलिसी के अंदर मैक्सिमम एक करोड़ तक का लिया जा सकता है। तो मान लीजिए एक व्यक्ति है, उन्होंने एक करोड़ का पॉलिसी लिया है और एक करोड़ का एक्सीडेंटल डेथ का भी पॉलिसी लिया है और उनकी डेथ एक्सीडेंट में हो जाती है तो उनके परिवार को वन प्लस वन यानी टू करोड़ रुपए मिल जाते हैं। और अगर डेथ नेचुरल डेथ होती है तो उस कंडीशन में सिर्फ एक करोड़ रुपए का भुगतान ही रहेगा। ये पॉलिसी उन लोगों के लिए अच्छी है जिनको लगता है कि जिनका जो जॉब है या वर्क लाइफ है वो मोस्टली एक्सीडेंटल प्रोन है। तीसरा आता है लाइफ सिक्योर। लाइफ सिक्योर में क्या होता है, आपको नेचुरल डेथ पे बेनिफिट जो मिलना है वो तो मिलेगा ही मिलेगा। एक्सीडेंटल डेथ में यहाँ पे किसी प्रकार का इन लोगों ने कोई एडिशनल बेनिफिट नहीं दिया है, लेकिन अच्छी बात यह है कि एक्सीडेंटल के मान लीजिए किसी कारण से परमानेंट डिसेबिलिटी या ऐसा कुछ हो जाता है तो फ्यूचर में जितने भी Premium है उनका भुगतान वहीं पे रुक जाता है और पॉलिसी जैसी है वैसी की वैसी चलती रहेगी और कवरेज भी उतना ही बना रहेगा। तो ये यहाँ पे एक अच्छी चीज है। अब पे आउट ऑप्शंस की बात कर लेते हैं। यहाँ पे पे आउट में पहला ऑप्शन है immediate pay out. Immediate pay out का मतलब है अगर किसी व्यक्ति ने इमीडिएट पे आउट का चुनाव किया है तो उनकी डेथ के तुरंत बाद जितना भी सम एश्योर्ड का पॉलिसी होगा उतना सम एश्योर्ड का पॉलिसी लमसम एक साथ ही नॉमिनी को दे दिया जाएगा।
दूसरा जो पे आउट विकल्प है वो है level recurring pay out. Level recurring pay out में क्या होता है, सम एश्योर्ड का दस परसेंट हिस्सा है वो जो एश्योर्ड पर्सन है उसके डेथ के बाद नॉमिनी को दे दिया जाएगा, यानी एक करोड़ का पॉलिसी लिया दस लाख तुरंत दे दिया जाएगा। इसके अलावा बाकी छह परसेंट सालाना दे करके पंद्रह मल्टीप्लाई सिक्सटी यानी नब्बे परसेंट जो अमाउंट है वो अगले पंद्रह वर्षों में छह छह परसेंट दी दी जाएगी हर साल के अंत में। इसको आप चाहे, अगर नॉमिनी चाहे तो मंथली बेनिफिट बेसिस पे भी ले सकते हैं। उसके अलावा तीसरा जो विकल्प रहता है वो है increasing increasing recurring pay out. इसमें क्या रहता है, डेथ होने पे दस परसेंट जो सम एश्योर्ड है वो तो परिवारजन को दे दिया जाता है, साथ ही साथ सिक्स परसेंट सम एश्योर्ड है वो उनके परिवार को आ, हर पंद्रह साल तक कंटिन्यूसली ऐसे देते रहेंगे। लेकिन इसमें क्या है, वो जो सम एश्योर्ड की अमाउंट है वो हर साल टेन परसेंट के हिसाब से ग्रो करेगी और सिंपल इंटरेस्ट रेट है वो यहाँ पे उनके परिवारजन को पे किया जाएगा। तो यहाँ पे जो सम एश्योर्ड है वो इंक्रीजिंग होती रहेगी कंटिन्यूसली। तो ये इन्फ्लेशन की जो सिचुएशन है उनको ध्यान में रखते हुए ये काफी अच्छा विकल्प हो जाता है। अब इसमें रेगुलर पे अगर हम बात करते हैं कि किस प्रकार से Premium रहता है, तो एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग, जिसमें क्या है, रेगुलर पे है और बेसिक सम एश्योर्ड इन्होंने एक करोड़ का लिया है और अंडर life insurance पॉलिसी यहाँ पे लिया गया है। तो यहाँ पे एक करोड़ का सम एश्योर्ड की कंडीशन में अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति तीस वर्ष का व्यक्ति है और पच्चीस वर्ष का पॉलिसी लेता है तो उनको नौ हजार रुपए का भुगतान करना पड़ेगा। वहीं पे अगर तीस वर्ष का व्यक्ति चालीस वर्षों तक पॉलिसी लेता है तो दस हजार एक सौ रुपए का भुगतान करना पड़ेगा। तो इस हिसाब से अलग अलग उम्र के लिए अलग अलग पॉलिसी पीरियड है उनको आप देख सकते हैं और Premium यहाँ पे देख सकते हैं। दूसरा ऑप्शन जो level recurring pay out option है उसके अंदर Premium है वो थोड़ा सा कम हो जाता है। तीसरा जो यहाँ पे इंक्रीजिंग सम एश्योर्ड है यहाँ पे Premium है वो थोड़ा बढ़ जाता है, क्योंकि यहाँ पे आपका भुगतान होगा वो ज्यादा रहेगा, इसलिए Premium का भुगतान भी यहाँ पे ज्यादा करना पड़ता है। तो ये तीन अलग अलग विकल्प रहते हैं और इनके हिसाब से Premium है। आप वीडियो को पॉज करके यहाँ पे देख सकते हैं Premium किस हिसाब से रहता है। अगर अब, अब अगर हम प्रीमियम पेमेंट टर्म की बात करते हैं तो अगर आपने मान लीजिए प्रीमियम पेमेंट टर्म आपका पॉलिसी टर्म पांच वर्ष का है तो आपका पांच वर्ष के लिए और मैक्सिमम चालीस से लेकर पिचहत्तर वर्ष तक के लिए हो सकता है। लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट की बात करते हैं तो इसमें क्या है, आप प्रीमियम पेमेंट टर्म पांच वर्ष का ले सकते हैं। तो यहाँ पे पॉलिसी आपका मिनिमम रहेगा दस वर्ष का, मैक्सिमम आप चालीस से लेकर के पचहत्तर माइनस जो भी एज एट एंट्री होगी उतने तक का ले सकते हैं। इस हिसाब से आप अलग अलग Premium का जो पेमेंट का भुगतान है वो ले सकते हैं और आप चाहे तो एक साथ भी सारे Premium का भुगतान भी कर सकते हैं। Other Features की बात करते हैं तो ग्रेस पीरियड यहाँ पे पंद्रह दिन का मिल जाता है अगर आप मंथली प्रीमियम पेमेंट का भुगतान करते हैं तो, और अगर आप बाकी प्रीमियम पेमेंट का भुगतान करते हैं तो आपको तीस दिन का ग्रेस पीरियड मिलता है।
अगर आप किसी कारणवश पॉलिसी लैप्स हो जाता है, पॉलिसी रिवाइव करना चाहते हैं, तो पांच वर्ष में पॉलिसी रिवाइव कर सकते हैं। जैसा कि term insurance पॉलिसी है, इस पॉलिसी के अगेंस्ट आपको किसी प्रकार का लोन नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको पंद्रह दिन का फ्री लुक पीरियड मिल जाता है अगर आप ऑफलाइन पॉलिसी लेते हैं तो। ऑनलाइन पॉलिसी की कंडीशन में तीस दिन का फ्री लुक पीरियड रहता है। तो दोस्तों ये था हमारा kotak life insurance का e term plan के बारे में बात। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा और पूरी जानकारी मिली होगी। और अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करें। और आपके वैल्यूएबल कमेंट्स है उनका हमें हमेशा इंतजार रहता है, तो अपने वैल्यूएबल कमेंट्स हमें जरूर दीजिए। वीडियो देखने के लिए, अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Keep watching Prisha Academy. Thanks a lot.